नमस्कार, आप देख रहे हैं मोर न्यूज एटीन। मोर न्यूज एटीन में आपका स्वागत है। मैं हूं युवराज। इस वक्त अभी हम बैठे हुए हैं संत पॉल स्कूल के ऑफिस कार्यालय में बैठे हुए हैं और हमारे बीच में वैसे महान शख्सियत हैं और आप भी जान रहे हैं कि आप बिहार के ये जदयू के स्टेट सेक्रेटरी सचिव हैं और सह भागलपुर के ये प्रभारी भी हैं। और हमारे बीच में ये संत पॉल स्कूल में हमारे बीच एक खास बातचीत चर्चा परिचर्चा के दौर में हम आए हैं। और आपको मालूम होना चाहिए कि बिहार में निकाय चुनाव की इलेक्शन परवान चढ़ता हुआ नजर आ रहा है और ख़ास तौर पे मुंगेर नगर निगम की इलेक्शन भी पूरी होली के रंग में रंगा हुआ नजर आ रहा है। और हमारे बीच में वैसे अपने समय निकाल कर, चूँकि मौर्य न्यूज़ एटीन ने इस बीड़ा को उठाया है, हर लोगों हर प्रत्याशियों को विजन को जनता के बीच मौर्य न्यूज़ एटीन ले जा रही है। और इस नगर निगम की जो भी समस्याएं हैं वो जनता की समस्याएं जनप्रतिनिधि तक पहुंचाने का भी कार्य कर रही है। इसी क्रम में हमारे बीच है, आप जान रहे हैं, राजेश कुशवाहा जी, जो जदयू के जदयू स्टेट के सेक्रेटरी हैं और सह भागलपुर जिला के ये प्रभारी भी हैं, जदयू प्रभारी हैं। और हमारे बीच में वो अपने व्यस्तम समय निकाल कर हमारे बीच आए हैं और आप जान भी रहे हैं कि उनके द्वारा अभी मैं अपने चर्चा और परिचर्चा में जानने का प्रयास करूंगा कि कहीं ना कहीं वो मेयर के तौर पर तो प्रत्याशी के तौर पर हमारे चैनल के माध्यम से पत्ता खोलने के लिए जिज्ञासा रखते होंगे, चाहे आ रहे हैं ये हमारी चर्चा और परिचर्चा में बातों में ही आएगी। सर्वप्रथम सर, हमारे मौर्य न्यूज़ एटीन पर आने के लिए आपको स्वागत है सर।
सबसे पहले नमस्कार। हाँ सर, बोला जाए।
सर, आप हम लोगों को आ रहा है, हम लोग अपने चैनल के माध्यम से अभी सर्वे भी कर रहे हैं और जितने भी प्रत्याशी डायरेक्टली इनडायरेक्टली हमारे चैनल के माध्यम से पत्ता खोल चुके हैं और कहीं ना कहीं हमें भी ये पता चला है कि आप भी मेयर के प्रत्याशी के तौर पर मुंगेर के नगर निगम के प्रत्याशी के तौर पर आना चाह रहे हैं। सर, मेरे जहन में एक सवाल आ रहा है कि अगर आप इस फील्ड में आना चाह रहे हैं तो आपसे मैं ये जानने का प्रयास करूंगा कि आप उतने बड़े स्टेट के सचिव रहते हुए इस मेयर के दौर में आप क्यों आना चाह रहे हैं?
मैं मुंगेर का निवासी हूं और आए दिन मजदूरों का, नगर निगम के मजदूरों का हड़ताल से मुंगेर का जो नारकीय स्थिति हो रही है उसको देखते हुए, और बहुत सा कारण है जो मैं आपको धीरे धीरे बताऊंगा, इस सब कारण से देखते हुए मैं सोचता हूं कि अगर मुंगेर का मेयर मुझे नगर निगम की जनता बना देती है तो बहुत की बहुत सी समस्याओं का मैं निदान करने की भरपूर कोशिश करूंगा, जिसमें सफाई, ड्रेनेज व्यवस्था, मल का निकासी, स्ट्रीट लाइट, इस तरह की अनेक समस्याएँ हैं शहर में। आप जब जाते होंगे कोई भी गली तो वो आपको खुदा हुआ मिलता होगा। और उसको देखकर मेरे माइंड में आया कि क्यों नहीं एक बार पूरे मुंगेर का लेवलिंग कराया जाए और एक बार रोड को पूरी तरह से गड्ढा करवा के मल निकासी, जल निकासी और जितना पाइप फिटिंग हो, होगा उसका स्पेस छोड़ दिया जाए, उसके ऊपर रोड बनाया जाए तो वो आपका परमानेंट रोड रहेगा। नहीं तो आज आज मोटरसाइकिल से आप गिर जाते हैं, आपकी एक्सीडेंट होती है, गाड़ी से पैदल चलते हैं ठेस लग के गिर जाता है। तो ये सब देख के हमको लगा कि अगर हम नगर निगम एक संवैधानिक पद है, जब वहाँ पहुँचेंगे हम तो मेरे कलम में पावर होगा और उससे एक नया मुंगेर, एक स्वच्छ मुंगेर मेरा बनाने का सब विजन है कि ये सब कार्य अगर एक बार पैसा लगा के कर दिया जाए, टोटल मुंगेर के ड्रेनेज सिस्टम को एक बार उठवा लिया जाए, कहीं पानी जल जमाव नहीं होगा। उस अनुसार से रोड को गड्ढा करके दोनों साइड नाला बना के बीच में जितना पाइप घुसाना है, बीएसएनएल का हो, इसका हो, उसका हो, उसका जगह छोड़ दिया जाए, उसके ऊपर ढलैया कर दिया जाए, कभी आपको रोड तोड़ने की जरूरत नहीं पड़ेगी और मुंगेर निवासी हमेशा चकचक रोड पर चलेंगे। मेरा ये विजन है और मेरी सोच है। मैं तो समाज के लिए जब से होश संभाला हूँ लड़ रहा हूँ। मैं कोई पद पर नहीं हूँ, इसलिए बहुत जगह मेरा नाम नहीं हो सकता है, लेकिन घोरघट ब्रिज हो में भी हमने आदरणीय माननीय ललन बाबू और सीएम साहब को दरख्वास्त दिए थे। आपको ओवर ब्रिज हो उस पर भी मैंने दोनों को दरख्वास्त दिए थे कि ललन बाबू जाने में, खड़गपुर जाने में बहुत दिक्कत होता है। दोनों आदमी सुने, ललन बाबू भी कहे कि हम काम करेंगे और नीतीश बाबू तो नीतीश बाबू हैं, वो तो सबके विकास के लिए हैं। इसलिए सर काम आज हुआ। मैं लड़ाई लड़ता हूँ, मैं जिस जितना बड़ा पद पर हूँ उससे ज़्यादा समाज के लिए लड़ने के लिए चाहता हूँ। अगर मुझे संवैधानिक पद मिल जाएगा तो हमको तो लगता है कि अब मेरी सोच भी यही है, सब दिन मेयर एक आदमी नहीं हो सकता है, लेकिन कोई मेयर बने तो तुलना हमसे हो कि उसके ऐसा काम करके दिखाओ। मैं वो इतिहास छोड़ना चाहता हूँ मुंगेर का मेयर बन के।
सर, एक प्रश्न मेरे माइंड में आ रही है और वो जनता का बहुत बड़ा मांग है और मैं चाहूँगा कि उस प्रश्न का आप जवाब दें। अभी जो इलेक्शन होना है, आप भी देखें कि हमारा देश और संपूर्ण भारत और पूरे विश्व कोरोना काल में पूरी तरह लचर व्यवस्था पे आ गई थी। उस काल में यहाँ का जो मैं <laughs> ये आपके नगर निगम का जो होल्डिंग टैक्स होता है, जो हम लोग रसीद कटाते हैं नगर निगम से, उसमें तो ग्यारह परसेंट बढ़ा भी दिया गया। उसके ऊपर जो है कोरोना काल में लोग इतने आर्थिक स्थिति से कमज़ोर हो गए कि उस पर भी मतलब उस टैक्स, ये जो रसीद जो कटता है उस पर ग्यारह परसेंट टैक्स और चक्रवृद्धि ब्याज, ये वाला गरीब ऐसे इंसान, सरकार उसके लिए देखते हैं आप, केंद्र सरकार की भी एक योजना है, गरीबों को अनाज देते हैं, और वैसे स्थिति में कोई सब एक समान तुल्य लोग यहाँ नहीं हैं, कोई मध्य वर्ग हैं, कोई निम्न वर्ग हैं, तो उनको भी तो नगर निगम से टैक्स कटाना है। और वैसे स्थिति में कोरोना काल एक बहुत बड़ा समस्या हम लोगों के बीच में रहा, वो जो टैक्स वृद्धि का है और टैक्स वृद्धि पर चक्रवृद्धि का है, उस पर सर आपका क्या माने सोच है, उस पर क्या आप बोलना चाह रहे हैं?
कोरोना काल तो पूरे विश्व को हिला के रख दिया है, तो हम तो कहेंगे इस पर सहानुभूतिपूर्वक विचार हमारे नगर आयुक्त महोदय को करना चाहिए और टैक्स वृद्धि तो अब नहीं होनी चाहिए। ये पाँच साल में जितना टैक्स बढ़ा है मकान का, हम भी मुंगेर के नाम निवासी हैं, तो इस पर तो ज़रूर गहन चिंतन मनन अध्ययन होना चाहिए। और मैं जब मेयर बनूंगा, इस पर एक आम पब्लिक के बैठक करके इस पर एक राय कायम करूंगा और टैक्सेशन नहीं बढ़े इसका भरपूर कोशिश करूंगा।
सर, अभी वर्तमान में जो समस्या है, लोग अगर मेयर के चुनाव में, उप मेयर के चुनाव में, वार्ड पार्षद के चुनाव में आएंगे तो उनको कागज़ बनाने के लिए उनके होल्डिंग टैक्स क्लियर होना चाहिए। उस पर आपको भी मैं बता दूं कि आपकी सरकार है और सरकार के एक पार्टी में आप सम्मानित पोस्ट पर है, तो जहां तक रही नगर आयुक्त की हाल फिलहाल पोस्टिंग हुई, तीन चार दिन में उन, उनको हटा दिया गया। और रही मेयर की बात, तो मेयर क्या उसके लिए ऑथेंटिक हैं कि वो टैक्सेशन पर वो अपना डिसीजन ले पाए?
एक नेता हर चीज़ पर अपनी बात तो रख सकता है, कोई भी नेता या कोई भी आम नागरिक, हमारा संविधान धर्मनिरपेक्ष है, प्रजातंत्र है, कोई भी कहीं बोल सकता है। और अगर हमारे सभी मुंगेर के नागरिक भी इस पर लड़ेंगे तो सुनवाई होगी।
चलिए, आपसे तो हमारी उम्मीद इसलिए है कि आपने ये जो यहाँ पर घोरघट पुल वाली मांग आपने उठाया था, सरकार से मांग को आप वाजिब मांग को छीन कर ला के मुंगेर के जनता के बीच में दिए थे, ये एक अब बहुत बड़ा समस्या है। क्योंकि अभी इलेक्शन सर पर है तो हर गरीब, हमारे रात में एक इंसान हमें कह रहा था कि सर आप चैनल से हैं, इस पर आप बात उठाइए, और हमने कहा था कि इस बात जनप्रतिनिधि के तौर पर जो भी अगर प्रत्याशी के तौर पर आते हैं उनसे भी बात उठाएंगे और इनके जो प्राधिकार जो जवाब देने वाले हैं उनसे भी बात उठाएंगे। लेकिन उठाएं तो किनसे उठाएं, यहाँ तो मेयर मेयर तो ऑफिस में आती ही नहीं है। उसके बाद आप देख रहे हैं नगर आयुक्त की पोस्ट रिक्त हो गई। तो इस पर आप थोड़ा सा आप अपने तरफ से माने सार्थक एक जवाब दीजिए कि मुंगेर की जनता के बीच में जाए, क्योंकि मुंगेर की जनता अभी वर्तमान में इसी टैक्सेशन पर ही ज़्यादा सोच रही है।
मेरी तो सोच यही है कि टैक्सेशन कोरोना काल में जो भी ब्याज या चक्रवृद्धि ब्याज लगा है उसको माफ़ कर दे सरकार। और मैं सरकार से इस इस मुद्दे पर बात भी करूंगा और आवेदन भी दूंगा कि इसको माफ़ किया जाए, काहे कि बहुत जनता कोरोना काल से पीड़ित है। हम लोग भी स्कूल चलाते हैं, मेरा प्रोफेशन स्कूल है, मेरा स्कूल का नाम सेंट पॉल कॉन्वेंट है। मैंने कोरोना काल में जो बच्चा नहीं पढ़ा उसका मैंने फीस नहीं लिया। कोई भी जो ऑनलाइन पढ़ा, जो इंटरेस्ट रखा वो दिया, जो नहीं पढ़ा मैं सीधा माफ़ कर दिया कि जब से आपका बच्चा आएगा तब से मैं उसका फीस ले, लेंगे। तो मैं अपने स्तर पर जो हुआ, मैं कोरोना काल में संत पॉल से ही जहाँ तक हमसे बन सका मैंने राशन का सामान बंटवाया, सब कुछ किए हैं कोरोना काल में। सबसे बड़ा बात है एक पढ़ाई का भी फैक्टर होता है, तो मैंने सभी पेरेंट्स को ये आश्वस्त कर दिया कि आपका जो उधर छः महीना आठ महीना लॉकडाउन हुआ है, आप पैसा हमको मत दो, हम किसी तरह मैनेज कर लेंगे, टीचर को पैसा देंगे। मैं शहरवासी के लिए जिस जितना मेरा अधिकार है उससे ज़्यादा मैं कर्तव्य दिखाता हूँ। और मेरा यही चाहत हमेशा है कि हमेशा कुछ करके दिखाऊं, आम जनता का भलाई हो, जो नाम मेरा याद रखे।
सर, दो तीन प्रश्न है मेरे माइंड में है और आपसे मैं उसका जवाब लेने के लिए व्याकुल हूँ। एक सर देख रहे थे कि बीच में दो तीन बार तीन शिफ्ट में यहाँ मुंगेर नगर निगम के द्वारा सफाई झाड़ू लगती थी, वो मृत प्राय है। दूसरी कस्तूरबा वाटर का दो टाइम सप्लाई होता था, वो भी पूरी तरह नग्न है, वो देख रहे हैं कुछ है ही नहीं, धरातल पे कुछ नहीं है। तीसरी चीज़ हमारे बीच में आ रहा है, ये जो अभी नगर निगम की चुनाव आ रही है जो होना है, उसमें कहीं ना कहीं हम बराबर इस चीज़ को देखें और बहुत जगह इस बात को मैंने उठाया और कोई सटीक इसका जवाब नहीं दे पाए, एक जाति विशेष पर इलेक्शन होने की स्थिति हो रही है। ये मेरे तीन को प्रश्न के आप जवाब दे दें, ये बहुत अच्छा रहेगा मेरे लिए।
सबसे पहला बात आपने उठाया पानी का, तो मैं भी कहना चाहूँगा, जब मैं बच्चा था तो दो टाइम एक एक घंटा करके, उसमें मोटर नहीं लगा हुआ था मेरे घर में, चापाकल से उससे पानी आता था सप्लाई से, हम लोग का घर में पानी हो जाता था। उसके बाद अगल बगल मोहल्ले वाले दस बीस घर अपना पानी ले जाते थे हमारे सप्लाई से चला के, और वो दिन में दो बार खुलता था। अफसोस बीच में साफ बंद हो गया। अभी कभी कभी हमारे एरिया में पानी आता है। तो मेरी तो सोच है जल जीवन और रोटी ये समाज का आदमी का जो है प्रमुख अंग है, इसलिए सबसे पहले पानी पर तो मैं कंट्रोल करूँगा ही कि दो टाइम तो मैं खोलने का भरपूर कोशिश करूँगा और घरे घर आपका सप्लाई का पानी पहुँचे। दूसरा क्वेश्चन आपका क्या था?
मेरा सफाई पर वो तीन टाइम जो यहाँ पर ये होता था।
मैं सफाई पर पहले भी आपको बोला हूँ कि अगर नगर निगम ही महीना दो महीना में हड़ताल हो जाए तो आप दो टाइम का क्या बात करते हैं, एक भी टाइम सफाई नहीं होती है। आप कितना पाँच साल में कितना बार आपका हड़ताल हुआ है बताइए, बता दीजिए, या पंद्रह साल में कितना बार हड़ताल हुआ है। अगर मजदूर को उसके अनुसार वेतन और समय पर वेतन भुगतान कर दिया जाए तो हड़ताल होगा। हमारा नगर निगम के कर्मचारी भी मानव ही हैं, उनकी भी पेट है, उनको भी भूख लगता है, उनका भी बाल बच्चा पढ़ता है, उनको टाइम पर तो पेमेंट चाहिए। टाइम पर पेमेंट क्यों नहीं होता है? या दूसरे जिला में ज़्यादा पेमेंट है बिहार में तो यहाँ क्यों नहीं है? इस पर सुनवाई होनी चाहिए और मजदूर और नगर निगम के कर्मचारी के साथ बैठ के इस पे गहन विचार विमर्श होना चाहिए कि आपको कभी हड़ताल नहीं करना है, आपको जो भी जरूरत होगा पूर्ति किया जाएगा।
एक सर वो जो मेरा प्रश्न था कि अगर लोग जमात का नेता अगर होता है तो उसकी अलग की बात है कि अगर हर जमात में उसकी पकड़ है तो वो आते हैं तो जनता भी देखती है कि भाई हर जमात के हैं, ये समाज सेवी हैं। लेकिन जाति विशेष से लोग आना चाह रहे हैं तो आखिर अब मैं माना कि आप कुशवाहा जाति से हैं तो आपको कुशवाहा जाति के लोग देंगे, दूसरा क्यों देंगे? ये जाति विशेष तौर पर इस पर मैं जवाब जानना चाह रहा हूँ कि हर जाति के प्रत्याशी लोग आ गए, लेकिन कहीं हमको ये नहीं दिख रहा है कि कोई जमात का नेता आए और मुंगेर की जनता भी देखे कि कोरोना काल हो चाहे मुंगेर के लिए इन्होंने तो भाई इनको वोट दिया जाए, ऐसा कथन है। तो यही मैं आपसे सर जानना चाह रहा हूँ कि ये जो जाति विशेष फैक्टर पर लोग प्रत्याशी के तौर पे आ रहे हैं उस पर आपका सोच और आपका कथन क्या है सर?
राजनीतिक जाति विशेष पर नहीं किया जा सकता है, ये जमात और पूरे समाज को लेकर किया जा सकता है।
एक जाति से नहीं कोई मेयर बन सकते हैं, नहीं उप मेयर बन सकते हैं, नहीं यहाँ तक कि वार्ड काउंसिलर नहीं बन सकते हैं। तो ये सोच मेरे समझ से गलत है। आज मैं स्कूल चलाता हूँ तो क्या मैं सिर्फ कुशवाहा के बच्चों को पढ़ाता हूँ?
जी नहीं।
हमारे यहाँ हर जाति हर धर्म के बच्चे पढ़ते हैं और मैं उनसे घुला मिला हुआ हूँ, सबके साथ समान व्यवहार है। इसलिए मैं तो जमात को लेके चलूँगा और समाज को लेके चलूँगा।
चलिए सर, आप आपने हमारे चार क्वेश्चन का जवाब दे दिया। एक क्वेश्चन और हमारा है जो आपके लिए प्रश्न है। आप देखिए, हम कल भी इस प्रश्न को मैंने उठाया था। हमारा जो मुंगेर शहर है ये ऐतिहासिक शहर है और इसकी मतलब इतिहास में पृष्ठभूमि में बहुत बड़ा योगदान है। आप जान रहे हैं यहाँ मीर कासिम की किला हो, सीता माँ का चरण हो, चाहे चंडिका स्थान हो, चाहे योगा विश्व योगा यूनिवर्सिटी हो, और बहुत सारे ऐसे हैं। और सबसे बड़ी चीज़ एक आप जान रहे हैं कि हमारे यहाँ अंग्रेज़ शासनकाल से ही यहाँ पर एक बंदूक फैक्ट्री है। इसमें हमारे बीच में मुंगेर शहर में एक जमात ऐसा है जो कि शर्मा जाति से लोग आते हैं और वहाँ से उन बहुत लोगों के परिवार का जीपो उपार्जन होता है। उस पर चाहे आपकी सरकार हो चाहे केंद्र सरकार हो, वो मृत प्राय होता हुआ ये क्वेश्चन भले मेयर के क्षेत्र में आवे ना आवे, लेकिन एक मतलब जन प्रतिनिधि जो भी संस्था का करें, चाहे वो नगर निगम का करें, चाहे वो विधानसभा का करें, उस पर किन्हीं का ध्यान नहीं जा रहा है, जो कि हमारा एक पहचान है। उस पर आपका कथन क्या है सर?
बंदूक फैक्ट्री पर मेरा ध्यान बहुत पहले चला गया था, लेकिन मेरा वो पावर नहीं था कि मैं उस पर कुछ कर सकूं। लेकिन मैं अपने माननीय नेता को एक आवेदन ज़रूर दिया हूं कि इस बंदूक फैक्ट्री को आप एक वर्ल्ड स्तर का ऑडियंस फैक्ट्री आयुध निर्माण कारखाना के रूप में तब्दील कर दें। और मेरे जो कर्मचारी हैं बंदूक फैक्ट्री के, जो मजदूर हैं, उनके आप योग्यता का आधार टेक्निकल डिग्री बनावें कि उनमें मिस्त्री गिरी कितना है, वो क्या कर सकते हैं, उससे उसकी भर्ती करें। कहा है कि भाई जो शुरू से मिस्त्री किया गिरी किया है वो तो डिप्लोमा नहीं कर सका है, लेकिन जो डिप्लोमा किया है उससे ज़्यादा वो अच्छा चीज़ बना सकते हैं। इसलिए उनकी योग्यता टेक्निकल आधार पर हो कि वो क्या जानते हैं। और जितने भी हमारे बंदूक फैक्ट्री या बाहर के मिस्त्री हैं, भाई हैं, सभी को उसमें भर्ती दिया जाए, उसके टैलेंट को देखते हुए, उसके जो कितनी वो तकनीकी ज्ञान रखते हैं उसके आधार पर। उससे क्या है कि सभी आदमी को रोजी रोजगार मिल जाएगा। हमारा मुंगेर में जो इकोनॉमिक थोड़ा क्राइसिस है, वो बाज़ार भी उससे चलने लगेगा। अगर फैक्ट्री खुलता है, अगर एक हज़ार लेबर को, अफसर को अगर पैसा मिलता है पचास हज़ार रुपया महीना, तो वो मुंगेर में ही खर्च करेगा ना। उससे हमारे व्यवसायी वर्ग से लेकर सभी वर्ग लाभान्वित होंगे। इसलिए मुंगेर के बंदूक फैक्ट्री को विश्व स्तर का बंदूक फैक्ट्री बनाना अति आवश्यक है और मैं इसके लिए हमेशा लड़ता रहूँगा कि ये होना चाहिए।
सर, सरकार तो आपकी है, हाल फिलहाल सैयद शहनवाज हुसैन उसका निरीक्षण करके गए और आप लोग अगर चाहते तो उस पर थोड़ा सा आ, मतलब ज़्यादा जोर दे के आप लोग, चूँकि आपकी है, आप जोर दे के उस पर ध्यान दिलवा सकते हैं, उसको करवा सकते हैं सर।
सर, मैं कोशिश हमेशा करता हूँ, मैं संवैधानिक पद पर नहीं हूँ, मैं रिक्वेस्ट कर सकता हूँ, मेरे कलम में ताकत नहीं है। यही कलम की ताकत मैं मुंगेर की जनता से मांगना चाह रहा हूँ कि आप मुझे कलम में ताकत दें। देखिए मुंगेर क्या होता है, मुंगेर को मैं किस स्तर पर ले जाता हूँ, वो मेरी जिम्मेवारी होगी।
चलिए सर, आपने मेरे चार से पाँच क्वेश्चन का आपने जवाब दे दिया। ये क्वेश्चन जो लास्ट क्वेश्चन मैं आपसे पूछूंगा और मुंगेर की जनता की ये क्वेश्चन है, मुंगेर की जनता की ये मांग है कि आखिर मेयर के चुनाव में बहुत सारे आ रहे हैं, नए पुराने बहुत सारे चेहरे आए हैं, यंग जनरेशन के भी आ रहे हैं, तो मुंगेर की जनता भी तो देखेगी कि हम अपने मेयर को चुनाव करेंगे, अपने डिप्टी मेयर को चुनाव करेंगे, पार्षद का चुनाव करेंगे। आखिर ये जो अपने इस मुंगेर के लिए हर एक, एक से पैंतालीस वार्ड तक की जनता देखना चाहेगी वैसे प्रत्याशियों को हमारे लिए किए तो क्या किए, किस आधार पर ये मेयर बनने के लिए और किस आधार पर जनता मुंगेर की उनको वोट देंगे। मैं इस पर आप अपने कथन को हमारे चैनल के माध्यम से रखें।
देखिए, दूसरे का बात तो हम नहीं करेंगे, सबका अपना अपना थॉट होता है, सबका एक अपना अपना क्रिएटिव माइंड है कि मैं कैसे जीतूंगा और जीतने के बाद क्या करूंगा, सबका एक सोच है। पॉजिटिव आदमी ही आते हैं फील्ड में कुछ करने के लिए, इसलिए सभी का मैं, हमको पहले सबका जो है हम शुभकामनाएं देंगे सभी को। रही बात मेरी आने का, तो मैं बचपन से ही समाज के लिए लड़ते आया हूँ और समाज के लिए कुछ अच्छा हो ये मेरी सोच है और जहाँ जहाँ मौका मिला है मैं समाज के भलाई के लिए काम किया हूँ। आज यहाँ नहीं, मेरे दादाजी भी आज भी सेवा सदन में जाके देखिए, मेरे दादा का नाम खुदा हुआ है उसको डोनेशन देने के लिए। मेरा भी नाम देख लीजिएगा, मेरे पापा का भी नाम देख लीजिएगा, दुर्गा स्थान गेट पर खुदा हुआ है कि गेट बनाने के लिए। तो ऐसा नहीं कि मैं अचानक, मेरे दादा भी डिस्ट्रिक्ट बोर्ड में थे, जीते हुए थे, अयोध्या मंडल नाम हुआ उनका। हम लोग का फैमिली ही पॉलिटिकल फैमिली है।
एक समाज का आदमी जब तक हम लोग, माना हमको तो लगभग हमको लगता है कि 400-500 आदमी से अगर डेली हम नहीं मिलते हैं तो हमको उस दिन नींद नहीं आती है कि भाई आज क्या हो गया है, आदमी से भेंट नहीं हुआ है। कोरोना काल में जब पहला लॉकडाउन हुआ तो हमको लगा कि हो क्या गया भाई, अब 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 तो सब समाप्त हो जाएगा। एक आदमी दूसरे आदमी से घृणा कर रहा है, कोई मिल रहा है तो साबुन से हाथ साफ कर रहा है। लेकिन चलिए संभल गया। और समाज के लिए करने के लिए मैं हमेशा तैयार रहूँगा। अगर समाज हमको चाहती है उचित पद दे के सम्मान देना, तो मैं जितना ताकत है, जितनी बिहार सरकार से हमको मांगना होगा, भारत सरकार से मांगना होगा, मैं जाके अपना डेलीगेट लेके जाके मैं मांग के और सही में मुंगेर को स्मार्ट सिटी बनाऊंगा, ना कि कागज पर।
चलिए धन्यवाद। आप आपने हमारा बहुमूल्य समय, अपना बहुमूल्य समय हमारे चैनल पर दिए और ख़ास तौर पे इतने व्यस्तम समय निकाल के आप इस संत पॉल स्कूल के आप एडमिनिस्ट्रेटिव बॉडी हैं। आपसे एक और ये है कि बीच में हमारे बीच में होली है और आप अगर हमारे चैनल के माध्यम से होली पर भी अगर कुछ बधाई देना चाहते हैं तो देते हुए दे सकते हैं।
होली, ईद, रमज़ान सभी पर मुंगेर के नगर निगम और बिहार वासियों को राजेश कुशवाहा की ओर से शुभकामनाएं। सभी पर्व आपस में प्रेम से मनाएं, प्रेम से रहें। इसी के साथ जय हिंद।
आप देख रहे हैं हमारे चैनल के माध्यम से नगर निकाय की चुनाव और ख़ास तौर पे मुंगेर निकाय की चुनाव में प्रति जितने भी प्रत्याशी के तौर पे आए हैं, अपने अपने कुछ उद्देश्य और विजन लेकर आए हैं। इसी क्रम में हमारे बीच भी राजेश कुशवाहा जी अपने विजन को परोसने का काम हमारे चैनल के माध्यम से जनता के बीच किए हैं। अब देखना है मुंगेर की जनता अपनी आशीर्वाद किसे देती है आने वाले समय में। आप देख रहे हैं मोर न्यूज़ एटीन, बने रहे मोर न्यूज़ एटीन में।